नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। मेरा नाम है चंद्रकांत ठाकुर। दोस्तों, मैं आपके लिए नई वीडियो लेके हाजिर हूं जिसका नाम है फेयर्स इन हिमाचल प्रदेश। तो इस वीडियो में हम देखेंगे हिमाचल प्रदेश में होने वाले मेले। तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है HAS ALIIED, NAIB TEHSILDAR, HP POLICE और CLERK EXAM के लिए। तो दोस्तों, जो भी घर बैठे तैयारी कर रहे हैं वो हमारे चैनल पे जुड़ जाएं। हमारे चैनल का नाम है HP FOCUS, तो इस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहे हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। आगे बात करेंगे सबसे पहले मिंजर मेले की। जो मिंजर का मेला है ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में सेलिब्रेट किया जाता है। ये हर साल अगस्त के महीने में जो दूसरा संडे होता है उससे शुरू होता है और एक सप्ताह तक चलता है। दोस्तों, ये एक राज्य स्तरीय मेला है जिसकी शुरुआत राजा साहिल वर्मन के द्वारा की गई थी। कुल्लू के दशहरे की बात की जाए तो कुल्लू का दशहरा काफी फेमस मेला है जो कि कुल्लू में हर साल मनाया जाता है। ये मेला सात दिन तक चलता है और मुख्य आकर्षण इस मेले का रघुनाथ जी का रथ है जो इस मेले में सुल्तानपुर से लाया जाता है, जो कि इसकी पुरानी राजधानी भी थी कुल्लू की। रघुनाथ जी की मूर्ति जो सोलह सौ इक्यावन में अयोध्या से कुल्लू दामोदर दास के द्वारा लाई गई थी। इस मेले की शुरुआत हडिम्बा देवी के आगमन के बाद होती है और कुल्लू का दशहरा जो है वो एक राज्य स्तर सॉरी अंतरराष्ट्रीय स्तर का मेला है। अगली स्लाइड में देखेंगे मंडी के शिवरात्रि। मंडी के शिवरात्रि मेले की बात करें तो ये मेला मंडी में फरवरी के महीने में शुरू होता है और सात दिन तक चलता है। चलिए दोस्तों, एक क्वेश्चन आपके लिए, किस राजा के द्वारा शिवरात्रि का मेला जो था उसकी शुरुआत की गई थी, किस राजा के द्वारा? बात करें दोस्तों तो ये भी एक इंटरनेशनल लेवल का फेयर है। लवी की बात करें तो ये अक्टूबर नवंबर के महीने में मनाए जाने वाला मेला है जो कि बुशहर में मनाया जाता है। पुराने समय में तिब्बत और किन्नौर के बीच व्यवसाय का ये एक माध्यम था। ये 300 साल पुराना है और ये एक अंतरराष्ट्रीय स्तर का मेला है। अगली स्लाइड पे नजर डालेंगे रेणुका फेयर पर, तो ये हर साल नवंबर के महीने में मनाया जाता है जो कि दिवाली के 10 दिन के बाद शुरू होता है। ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड है। होली फेयर ये हर साल मार्च के महीने में सुजानपुर में मनाया जाता है और ये एक स्टेट लेवल का फेयर है, जिससे आपको एक क्वेश्चन बनता है तो आप बताएंगे कि ये कौन से राजा के द्वारा शुरू किया गया था। अगली स्लाइड में बात करेंगे शिशु फेयर की। शिशु फेयर की बात करें तो ये एक बुद्धिस्ट के द्वारा मनाया जाने वाला मेला है जो कि सिसुर गोम्पा जून में मनाते हैं और गैमूर गोम्पा इसे जुलाई में और मनी गोम्पा अगस्त। सुई मेले की बात करें तो चंबा में ये मेला मनाया जाता है जो कि हर साल अप्रैल के महीने में मनाया जाता है। इस मेले में औरतें और बच्चे ही भाग लेते हैं, ये इस मेले की खास बात है। नलवाड़ी की बात करें तो नलवाड़ी बिलासपुर में मनाया जाता है। इसे यहाँ पे इस मेले को यहाँ पे मनाना डब्ल्यू गोल्डस्टेन का आइडिया था। ये मेला हर साल मार्च के महीने में मनाया जाता है और ये एक स्टेट लेवल का मेला है। चिंतपूर्णी फेयर की बात करें तो ये माता दे मेले के नाम से भी जाना जाता है, जो कि चिंतपूर्णी ऊना के पास एक गांव है, वहां मनाया जाता है। घुंड का मेला है, ये जून जुलाई में हर साल घुंड में, हाँ, जो घुंड एक जगह है ठियोग के 20 किलोमीटर दूर, वहां पे मनाया जाता है। महासू और सिरगुल देवता के सम्मान में इस मेले को यहाँ पे हर साल मनाया जाता है। गुग्गा फेयर की बात करें तो कांगड़ा, मंडी, बिलासपुर, ऊना, हमीरपुर, यहाँ इन जगहों पे ये गुग्गा फेयर मनाया जाता है। लास्ट स्लाइड पे नजर डालेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट मेलों पर। तो सबसे पहले है ज्वालामुखी। ज्वालामुखी फेयर की बात करें तो ये कांगड़ा का एक इंपॉर्टेंट मेला है। उसके बाद गसोटा फेयर, दोस्तों ये हमीरपुर में मई के महीने में मनाया जाता है। सिप्पी फेयर ये मशोबरा जो कि शिमला के पास है, उसमें मई के महीने में ये भी मनाया जाता है। सारी फेयर ये दोस्तों अर्की जो कि सोलन में है, वहां पे जुलाई के महीने में मनाया जाता है। फूल फूल यात्रा फेयर दोस्तों ये किल्लर चंबा में जगह है, वहां पे सितंबर और अक्टूबर में इस मेले को मनाया जाता है। छतराड़ी यात्रा फेयर दोस्तों ये सितंबर के महीने में मनाया जाने वाला मेला है जो कि चंबा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। तो ये थी एक इंपॉर्टेंट वीडियो हिमाचल में होने वाले फेयर से रिलेटेड। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो वीडियोस पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आने वाले टाइम में आपका ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस यहाँ इस चैनल पे इंतजार कर रही होंगी। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।